नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम मीनिंग, कैरेक्टरिस्टिक्स और फंक्शंस पढ़ेंगे मैनेजमेंट के। पिछले वीडियो में हम पढ़ चुके थे मैनेजमेंट का कंसेप्ट क्या है, थियो हैमैन के कंसेप्ट और दूसरा इंसान का नाम था हर्बिशन मेरे के कंसेप्ट। इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा मैनेजमेंट के डेफिनेशन, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स और उसके फंक्शन। वादा है मेरा, बोर नहीं करूंगा। मैनेजमेंट का असल मतलब क्या है? जब घर में मेहमान आने होते हैं तो मम्मी सारे घर वालों को ऑर्डर दे दे कर दे दे कर घर की सारी सफाई करा देती है, वो मैनेजमेंट है। जब श्री राम को देवी सीता को वापस लाने के लिए योजना बनानी पड़ी, वो मैनेजमेंट है। पांडवों को कौरवों को युद्ध में जीत के लिए जो जो करना पड़ा, वो मैनेजमेंट है। बाहुबली मूवी याद है? उसमें कालकेय था, उस कालकेय का वध कर दिया बाहुबली ने दिमाग लगाकर, वो मैनेजमेंट है। गर्लफ्रेंड को प्रपोज करने से पहले जो जो काम आप करते हो वो मैनेजमेंट है। बताऊं कैसे? सुनिए, आप गर्लफ्रेंड के साथ डेस्टिनेशन पर गए, वहां पहले से ही बुके आया हुआ होता है, आप उसको फूल देते हो पहले से ही, खुद से खुद, मैनेजमेंट है। आप रस्सी खींचते हो, फ्लावर खुद से खुद नीचे गिर जाते हैं। आप रूम में जाते हो, लाइट खुद जल जाती है। आप रिंग निकालते हो, रोमांटिक सॉन्ग खुद से बज जाता है। आप जैसे ही बोलते हो will you marry me, I love you वाला डिजाइन ऑटोमेटिक जल जाता है। वो जैसे ही कहती है यस, वो गुब्बारे खुद से फूट जाते हैं। फिर थोड़ी देर बाद लड़की का मनपसंद भोजन खुद टेबल पर आ जाता है। फिर आप डिनर करते हो। ये खुद से जो जो काम हो रहे हैं, ये खुद से तो नहीं हुआ होगा, ये बॉयफ्रेंड ने भी नहीं किए होंगे काम, ये बॉयफ्रेंड ने करवाया है, ये काम बॉयफ्रेंड ने करवाया है। कैसे? पैसे देकर। अब पढ़ो मैनेजमेंट की डेफिनेशन क्या कहती है। तो मैनेजमेंट की एग्जैक्ट डेफिनेशन आज तक 2022 चल रहा है, 2022 तक भी एग्जैक्ट मैनेजमेंट की डेफिनेशन किसी इंसान ने नहीं दी। सबने अपने अपने हिसाब से मैनेजमेंट की डेफिनेशन दी है, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में समझाया था आपको। चलो स्टार्ट करते हैं मैरी पार्कर से। मैरी पार्कर ने कहा है management means art of getting things done through the people. ये मैनेजमेंट जो है वो कला है, दूसरों से काम कराने की कला। आप पैसे दे रहे हो या नहीं दे रहे हो वो अलग बात है, पर दूसरों से काम आपने करा लिया, ये मैनेजमेंट है। आप समझ गए होंगे, रिलेट कर गए होंगे मेरे पांच छह एग्जांपल्स को इससे। काम करवाना एग्जाम मैनेजमेंट है। श्री राम ने सुग्रीव की सहायता ली तो मैनेजमेंट का काम किसने किया? श्री राम ने किया। जॉर्ज आर टेरी ने क्या कहा है? Management is a distinct process consist of planning, organising, actuating and controlling, perform to determine and accomplish the objective by the use of people and resources. इसने कहा हुआ है कि मैनेजमेंट एक प्रोसेस है, उस प्रोसेस के अंदर चार स्टेप्स हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, एक्चुएटिंग, कंट्रोलिंग। याद रख लेना ये चार चार फंक्शंस हैं इसके, ठीक है।
प्रोसेस में चार पार्ट्स हैं, चार प्रोसेस हैं, planning, organising, actuating, controlling. Perform to determine and accomplish the objective. जो भी आपके ऑब्जेक्टिव हैं, ऑब्जेक्टिव कुछ भी हो सकता है। वैसे तो business management में हमारा ऑब्जेक्टिव होता है कि हम दस हजार फैन बना लें, अगर मेरा कंप्यूटर का काम है तो मेरा इस बार चार करोड़ का प्रॉफिट हो जाए। पर क्योंकि आप अभी मैनेजमेंट को जानते नहीं हो, business management को, इसलिए मैं नॉन business management के एग्जांपल दे रहा हूं। श्री राम का गोल था कि मैं सीता मैया को मतलब वापस लेकर आ जाऊं, पांडवों का गोल था मैं कौरवों को हरा दूं। तो गोल को प्राप्त करने के लिए आप चार स्टेप करते हो, प्लान करते हो, चक्रव्यूह रचते हो, कुछ भी कर रहे हो, फिर उसको ऑर्गेनाइज करते हो, तुम सामने रहना, तुम पीछे रहना, फिर उसको हकीकत में करते हो और कंट्रोल करते हो। कंट्रोल करते हो का क्या मतलब होता है? मान लो ये जो मेरा एग्जाम्पल था ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला, इसमें जो बुके वाला था, वो फ्लावर का बुके जो होता है, वो बुके वाला उस दिन बीमार पड़ जाता तो बुके ना आ पाता। तो इसीलिए जो लड़का है उसका बेस्ट फ्रेंड जो होता है ना, वो साथ में देखता रहता है, हाँ भाई पहुंचने वाले हो ना तुम, हाँ भैया पांच बजे का प्रोग्राम है, देखो जल्दी आ जाना उससे पहले पहले। इसे कहते हैं कंट्रोलिंग। इसे क्या कहते हैं? कंट्रोलिंग। जो आपने प्लान बनाया था क्या वो प्लान सही तरह से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, इसे हम कहते हैं कंट्रोलिंग। चलिए एक और एग्जाम्पल दूं मैं, एग्जाम्पल देता हूं मैं शादी का। मान लीजिए आपके घर में दीदी की आपकी शादी है। अब आपकी दीदी की शादी में छह महीने एक साल पहले से ही लोग लुक जाते हैं, पिताजी आपके जेवरात खरीदना है, भैया पैसे जोड़ने हैं, ये काम करना है, होटल बुक करना है, और फिर बैंड वाले को कहते रहना भैया याद है ना तुम्हें बाईस तारीख का मैंने बुक किया हुआ था। ये जो प्लान किया शादी करनी है, ऑर्गेनाइज किया, अलग अलग हिस्सों में बांट दिया, जैसे मुझे काम दे दिया कि तुझे ये काम दे दिया, उसे ये काम दे दिया, ये ऑर्गेनाइज कर दिया कि इस होटल में सामान ये करना है, यहाँ पे ये काम करना है। एक्चुएटिंग मतलब रियल में वो काम कर दिया। और कंट्रोलिंग का मतलब समझिए, कंट्रोलिंग का मतलब हुआ यहाँ पर आखिरी दिन हमने उसे सुबह सुबह फोन किया कि भैया बारह बजे खाली हो गया ना होटल, भैया बारह बजे फोटोग्राफर को कहा भैया बारह बजे आ रहे हो ना आप। तो ये जो कंट्रोलिंग मतलब जो काम आपने प्लान किया था, जो काम हो रहा है, क्या वो सही तरह से हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है, इसे कहते हैं कंट्रोलिंग। चलिए तो बाकी आपको ना वीडियो के बाद में आज धीरे धीरे समझ आ जाएगा। आगे चलते हैं। एफ डब्ल्यू टेलर ने कहा है art of knowing what you want to do. आपको ये पता है कि आप क्या करना चाहते हो, आपको प्रपोज करना है, आपको सीता मैया को वापस लाना है, अपने कौरवों को हराना है, एंड सीइंग, और आप वो देखो कि वह हो रहा है बहुत ही आसान तरीके से। मैनेजमेंट यही है कि आप कुछ चाहते हो, आप कुछ चाहते हो और वो आप आंखों से देख रहे हो कि देखो वो हो रहा है, ये मैनेजमेंट है। जैसे बाहुबली में शिवगामी देवी थी ना, वो दूर से ही देख रही थी कि बाहुबली और दूसरा जो भी आदमी नाम था उसका, वो कालके को मार रहे हैं, वो दूर से देख रही थी। मैनेजर थी वो, वो काम करवा रही थी। उसने कहा था जो भी उसका सिर लेके आएगा कालके का, मैं उसको राजा बना दूंगी। ये है आर्ट, आर्ट किस चीज की, काम करवाने की। शिवगामी देवी, महिष्मती की महारानी। आ, अगला है जेम्स एन लंडी।
इसने कहा है कि जो management है उसमें प्लानिंग, कोऑर्डिनेटिंग, मोटिवेटिंग, कंट्रोलिंग। अच्छा, सबने तो ना अलग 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 विचार दिए हैं, किसी ने पांच फंक्शंस दिए हैं, आपने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा बीएसटी में पांच फंक्शंस, किसी ने चार दिए हैं, किसी ने तीन दिए हैं। हेनरी फेयोल ने देखो पांच दिए हैं। हेनरी फेयोल ने कौन से दिए हैं? हेनरी फेयोल ने कहा है टू मैनेज, मतलब management जो है is to forecast and to plan, कुछ प्लान करना, कुछ फोरकास्ट करना, फिर उसको ऑर्गेनाइज करना, फिर कमांड करना, कोऑर्डिनेट करना और कंट्रोल करना। इसने पांच फंक्शन दिए हैं। थियो हाइमन इंपॉर्टेंट है, इसने कहा है कि management एक फंक्शन है of getting things done through people, दूसरों से काम करवाना, and directing the efforts of individual towards a common objective. आपने जितने भी अपने ऑफिस में देखो, रियल में जो management पढ़ रहे हैं ना, ऑफिस के हिसाब से पढ़ रहे हैं, कंपनीज, कॉर्पोरेट कल्चर के हिसाब से, तो थियो हाइमन ने कहा हुआ है कि आप दूसरों से काम करवा रहे हो और जिन लोगों से काम करवाए हो वो सब, जिन लोगों से आप काम करवा रहे हो वो सब एक ही गोल की तरफ कर रहे हैं जो कि आपका management का गोल है। अच्छा, रूज मूरे ये है भैया चिल आदमी, इसने तो management की डेफिनेशन को इतना बोल दिया, management means decision making, cool बंदा है ये। अगला है आर सी डेविस, इसने कहा है फंक्शन है ये लीडरशिप का। अच्छा देखो ये वाली इंपॉर्टेंट नहीं है, आ, इसने कहा है management is the development of people and not the direction of things. इसने तो बोल दिया भैया डायरेक्शन नहीं है ये, अभी हमने डायरेक्टिंग पढ़ा हुआ, किसी ने तो कहा है, किसी ने कहा नहीं है। ये जितने भी management वाले लोग हैं ना, सबकी आपस में कभी नहीं बनी, किसी ने कहा तीन फंक्शन है, किसी ने चार, किसी ने पांच, दिमाग खराब करके रखा हुआ है, अभी दिखाता हूं आपको। अच्छा, हर टीचर आपको मीनिंग के बाद क्या पढ़ाता है? कैरेक्टरिस्टिक्स। मैं characteristics नहीं पढ़ाऊंगा, मैं पढ़ाऊंगा फंक्शंस। बताता हूं क्यों, थोड़ी देर में पता चल जाएगा। चलिए सेकंड टॉपिक पढ़ते हैं, functions. 90% of the management experts viewed management as a process. Management के एक्सपर्ट्स जितने भी हैं उसमें से मान लो अगर सौ है, सौ में से नब्बे management को एक प्रोसेस बोलते हैं। Management को नाउन नहीं बोलते, डिसिप्लिन नहीं बोलते, क्या बोलते हैं? प्रोसेस है। इसीलिए ट्वेल्थ की बीएसटी में भी आपने management को पढ़ा हुआ है एज ए प्रोसेस, क्योंकि ज्यादातर लोगों का वही मानना है। अच्छा, हर प्रोसेस में एक ऑर्डर होता है, हर प्रोसेस में ऑर्डर होता है, पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये। जैसे चाय बनाने का प्रोसेस क्या हुआ, पहले पानी डालो, फिर चाय पत्ती डालो, फिर दूध भी डालो, फिर चीनी भी डालो, फिर आग पका दो, ये कर दो, फिर छान दो, ये प्रोसेस है। जब चीनी बनती है तो प्रोसेस होता है कि पहले गन्ने लाओ, उसका जूस बनाओ, जूस में उसमें ये डालो, फिर ये करो, उसको डिस्टिल करो, फिल्टर करो, फिर डाल दो, प्रोसेस है। अच्छा, the management process, अब management का जो प्रोसेस है उसमें बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, उसे हम कहते हैं फंक्शंस। तो what is functions of management? Management process consist of number of elements. Management के प्रोसेस में बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, उसे हम कहते हैं functions. There is no यूनैनिमिटी, इसका मतलब वो एक मत among management experts about the nomenclature of the function of management. ये मैनेजमेंट के जितने भी फंक्शंस हैं ना, किसी ने कहा तीन, किसी ने चार, पांच, छह, सात, आठ, कभी भी एक राय नहीं बनी इनमें। मतलब एक मत नहीं हुआ कि हाँ भाई सबने मैनेजमेंट के एक्सपर्ट्स ने कह दिया चलो हम ना मैनेजमेंट में पांच फंक्शन रखते हैं। नोमेनक्लेचर होता है नाम पद्धति, जैसे केमिस्ट्री में आपने पता है ना इथीन, इथेन, इथीन, वो उसमें दो आइटम तीन चार, तो रूल बना हुआ है। कार्बन को हम सी लिखते हैं, कैल्शियम को सी ए, ये रूल बना दिए हैं। ऐसा नहीं है कि किसी ने तो कार्बन को सी लिख रहा है, कोई कार्बन को लिख रहा है एल। जो सिंबल बन गया एक बार बन गया, जो रूल बन गया एक बार बन गया। तो कभी मैनेजमेंट में एक रूल आज तक बना ही नहीं है, इसलिए हम सब परेशान हैं कि मैनेजमेंट के फंक्शंस कितने हैं। एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट है मैनेजमेंट के फंक्शंस मिनिमम और मैक्सिमम कितने हैं, कम से कम। जैसे ना 120 मैनेजमेंट एक्सपर्ट्स की किताबों में जो टॉप टॉप हैं उनमें कम से कम तीन और ज्यादा से ज्यादा आठ फंक्शंस दिए गए हैं। बहुत ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। An important reason for such divergent opinion. अच्छा एक मैं बता, बात बताता हूँ, ये जो मैनेजमेंट के फंक्शंस हैं, कोई कह रहा है तीन, कोई कह रहा है चार, कोई पांच, और पांच में भी अलग अलग वैरायटी बता रहा है। कोई एक्चुएटिंग लेके आ रहा है, कोई डायरेक्टिंग लेके आ रहा है, कोई स्टाफिंग बता रहा है, कोई कहता है नहीं स्टाफिंग तो है ही नहीं। ये जो इनका अलग-अलग विचार है, ये अलग-अलग विचार इसलिए है क्योंकि ना जितने भी स्कॉलर्स हैं, मतलब जिसने भी मैनेजमेंट की बुक्स लिखी हैं ना, उन्होंने अपने इंडिविजुअल एक्सपीरियंस के हिसाब से लिखा हुआ है। ऐसा नहीं है कि कुछ सिस्टमेटिक ऑब्जर्वेशन लगाई हो, अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से उन्होंने बात लिखी हुई है। हेनरी फेयोल की बात करते हैं। अब एमसीक्यू वालों के लिए देखो इंपॉर्टेंट चीजें स्टार्ट हो चुकी हैं। Henri Fayol, father of modern management theory, तो कौन कौन कहलाया जाता है father of management theory? Henri Fayol. इसने मैनेजमेंट के पांच फंक्शन दिए हैं, पर ये पांच फंक्शन वे नहीं हैं जो ट्वेल्थ में पढ़े हैं, ये दूसरे हैं। पढ़ो, planning, organising, commanding, coordinating, controlling. यहाँ स्टाफिंग डायरेक्टिंग की जगह पे क्या है? Commanding, coordinating. अगला न्यूमैन एंड समर, इसने कहा है भैया मैनेजमेंट के चार फंक्शन है, planning, organising, leading, controlling. Lawrence AFP, इसने कहा है तीन फंक्शन है, प्लानिंग, एग्जीक्यूटिंग, कंट्रोलिंग। बस एग्जीक्यूट कर दो। इसने तो ना ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग और डायरेक्टिंग सबको एक जगह डाल दिया, एग्जीक्यूटिंग। जी आर टेरी कहते चार हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, एक्चुएटिंग, कंट्रोलिंग, ये सबसे ज्यादा चलती है। आप कहीं भी देखोगे ट्वेल्थ के अलावा सबसे ज्यादा फ-, जो चलते हैं ना कि फंक्शंस कितने हैं, सबसे ज्यादा ये वाले चलते हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, एक्चुएटिंग, कंट्रोलिंग। अच्छा ल्यूथर गुलिक है एक आदमी, इसने, ये बहुत ही होशियार आदमी है, इसने बोल दिया कि मैनेजमेंट के फंक्शन ना सात हैं, ये हैं planning, organising, staffing, directing, coordinating, reporting, budgeting. और इसने कहा जो मैनेजमेंट के फंक्शंस हैं हम उसको बोल सकते हैं पोस्ट कोर्ब। क्या बोल सकते हैं? पोस्ट कोर्ब। अब ये पोस्ट कोर्ब क्या है? P O S D C O R B, आप देख रहे हो कि ये आठ वर्ड्स हैं, P O S D C O R B, और इसने कहा है कितने फंक्शन है? सात। अब सात लेटर हैं, आठ वर्ड। अब मैं बताता हूं कैसे कैसे। देखो ये जो है ना कोऑर्डिनेटिंग, कोऑर्डिनेटिंग, इसके बीच में स्लैश लगा दो, बन गया सी ओ। तो ये पोस्ट कोर्ब को आठ मत सोच लेना, ये कितने हैं? सेवन। सी ओ जो है ये एक ही है, कोऑर्डिनेटिंग सी, ये हैश लगा हुआ है और कोऑर्डिनेटिंग, ठीक है। बात छोटी सी बात थी समझाने की। अच्छा, ये होशियार भाई साहब बहुत हैं, ये भाई साहब होशियार इसलिए हैं, इसने मैनेजमेंट की डेफिनेशन को ना पोस्ट कोर्ब में डाल दिया। तो जब भी कोई सोचे, मतलब जब भी कोई पढ़ेगा कि शॉर्ट फॉर्म हम क्या कह सकते हैं, तो सबको मन में क्या याद आता है? पोस्ट कोर्ब। ये भी बहुत चला था, पर फिलहाल इसको रिजेक्ट कर दिया गया है। एर्नेस्ट डेल ने कहा है भैया आठ है फंक्शन तो लो, ये इनके भी बाप हैं, planning, organising, staffing, directing, controlling, same है। उसके बाद इनोवेटिंग, रिप्रेजेंटेटिंग, कम्युनिकेटिंग, इसने आठ बता दिए। कूंट्स एंड ओडोनल, ये आपकी ट्वेल्थ, मैं लिख देता हूं ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में आपने इन्हीं की पढ़ी हुई है, ये है planning, organising, staffing, directing, controlling. तो मैनेजमेंट के जो फंक्शंस हैं हर एक्सपर्ट ने अलग-अलग दिए हुए हैं। अब किसकी माने किसकी नहीं, देख लो आप ही। ट्वेल्थ क्लास में सीबीएसई ने किसके फंक्शन माने हुए हैं? कूंट्स एंड ओडोनल के। अच्छा, आरसी डेविस का यह मानना था कि जो कमांडिंग है, कोऑर्डिनेटिंग है, ये तो कंट्रोल को फैसिलिटेट करते हैं, तो ये अलग से फंक्शंस नहीं है, ये तो कंट्रोल को फैसिलिटेट करते हैं, ये कंट्रोल करवाते हैं, तो ये फंक्शन थोड़ी होते हैं। ये वे लोग हैं, ये आरसी डेविस जो टांग अड़ाते हैं। अब कोई फंक्शन दूसरे फंक्शन दे रहा है, ये कहते हैं नहीं नहीं ये फंक्शन नहीं है, ये फंक्शन नहीं, फंक्शन नहीं है। तो इसने कहा कि भैया फंक्शन तो केवल तीन है, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, कंट्रोलिंग। इसने दो फंक्शन को काट दिया। अच्छा, कुछ लोगों का मानना था कि ये जो कोऑर्डिनेशन है ये भी फंक्शन नहीं है। अरे भैया ये तो एसेंस है मैनेजमेंट की, ये तो, ये तो चाहता ही है मैनेजमेंट में। कहने का ये मतलब है आप प्लानिंग करो, ऑर्गेनाइजिंग करो, स्टाफिंग करो, डायरेक्टिंग करो, कंट्रोलिंग करो, इन पांचों में, इन पांचों में ही कोऑर्डिनेशन चाहिए, तो कोऑर्डिनेशन छठा क्यों बना रहे हो? दोबारा समझाऊं, कुछ लोगों का यह मानना था कि पांच फंक्शंस जो हैं ये, इसके अंदर हर एक फंक्शन के अंदर कोऑर्डिनेशन चाहिए, प्लानिंग में भी, ऑर्गेनाइजिंग में भी, डायरेक्टिंग में, स्टाफिंग में, कंट्रोल, इन पांचों के अंदर कोऑर्डिनेशन चाहिए। तो मैनेजमेंट को तो कोऑर्डिनेशन चाहिए ही, ये तो है ही जरूरी कोऑर्डिनेशन, इसके बिना मैनेजमेंट ही नहीं है। अगर कोऑर्डिनेशन है तो मैनेजमेंट है। तो भैया ये फंक्शन नहीं है, ये तो उसकी आत्मा है मैनेजमेंट की, ये फंक्शन नहीं है। और भैया इनकी बात लोगों ने मान ली और एक नया टॉपिक जुड़ गया, coordination is the essence of management.
मैं आपको ये कहानियां इसलिए सुना रहा हूं ताकि आप इसको रियल लाइफ से जोड़ सको कि आखिर में हुआ क्या था। किसी बुक में चार मिलेंगी आपको, किसी में पांच मिलेंगी, पर सारी सही है। मैं आपको चार भी पढ़ाऊंगा, पांच भी पढ़ाऊंगा, आपकी इच्छा है जैसे आपको लिखना हो लिख लेना। चलिए अगली बात पर आते हैं। ये सौ से दो सौ लोग थे मैनेजमेंट एक्सपर्ट्स। लोगों ने उनकी बुक्स को एनालाइज किया, उनको यह पता चला कि तीन फंक्शंस, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, कंट्रोलिंग, ये तीन फंक्शन तो सबके सेम हैं और बाकी फंक्शन में सब में अलग-अलग हैं। कहने का मतलब है यूनैनिमस जो हैं, मतलब एक मत, सब मैनेजमेंट एक्सपर्ट्स ने एक बात तो जरूर कॉमन कही है, वो है प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, कंट्रोलिंग। ये तीन सबने कहा है हाँ है, ज्यादातर सबने कहा ये है। अगर हम इनकी बात करें, कमांडिंग की, मोटिवेशन की, कम्युनिकेटिंग की, ये ना डायरेक्टिंग वर्ड के अंदर समा सकता है। डायरेक्टिंग मतलब दूसरों को डायरेक्ट करना, तू ऐसा कर, तू ऐसा ना कर, ओए। अब स्टाफिंग की बात करें, स्टाफिंग को कहा गया है ये तो इंसानों को रेस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, इसको डायरेक्टिंग के अंदर नहीं डालेंगे, इसको अलग से रखेंगे। तो सबसे आखिरी में भैया फैसला लिया गया कि हम मैनेजमेंट का जो प्रोसेस पढ़ेंगे उसमें हम कौन से पढ़ेंगे, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग और कंट्रोलिंग। जो किसने दिए थे, कूंट्स एंड ओडोनल ने जो दिए थे, वही हम अब से पढ़ेंगे। और कुछ कुछ बुक्स में देखो ये वाला बहुत चलता है जो कि इसमें चार हैं, ये है प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, एक्चुएटिंग, कंट्रोलिंग। आपको अगर चार वाले पर, चार वाला पेपर में लिख के आना है तो वो लिख सकते हो, पांच वाला लिख के आना है वो पढ़ सकते हो। अच्छा, मैरी पार्कर ने कहा हुआ है dash is the art of getting things done through others. देखो मैरी पार्कर की डेफिनेशन ये रही, देखो मैरी पार्कर की डेफिनेशन ये रही, management means art of getting things done through people. दूसरों से काम करवाना क्या है, मैनेजमेंट है। तो पहला एमसीक्यू हो गया। यह पोस्ट कोर्ब किसने कहा है, ल्यूथर गुलिक ने कहा है। पोस्ट कोर्ब में कितने फंक्शंस हैं, सात फंक्शंस हैं। पांच फंक्शन किसने दिए हैं, कून्स एंड ओडोनल ने। हाँ, ये वे वाले फंक्शन है जो आपने ट्वेल्थ में पढ़े हैं। हेनरी फेयोल ने भी पांच दिए हैं, हेनरी फेयोल ने भी पांच दिए हैं, पर वे अलग हैं, वे अलग हैं। वे ये नहीं है स्टाफिंग डायरेक्टिंग, वे है कमांडिंग कोऑर्डिनेटिंग। तो दोनों ने दिए हैं पांच पांच फंक्शंस। पर हम किसकी बात मानते हैं, हम मानते हैं भैया इस इंसान की बात। अच्छा, हेनरी फेयोल के हिसाब से प्राइमरी फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट कितने हैं? अब ये देखो, ये क्वेश्चन मैंने किसी क्वेश्चन बैंक में से लिखा हुआ है। इसके हिसाब से, हेनरी फेयोल के हिसाब से जो प्राइमरी फंक्शन है वे पांच हैं, और पता नहीं इन बुक में चार लिखा हुआ था, क्वेश्चन गलत था या I don't know. अब हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, characteristics of management. मैनेजमेंट की क्या खास बात है। मुझे कौरवों के साथ जीतना है, ये मेरा गोल है। सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है गोल ओरिएंटेड। मैनेजमेंट हम करेंगे तो उसका लिए जरूर कोई ना कोई गोल होगा। भैया प्रपोज करना है, सीता मैया को वापस लाना है, शादी करनी है, कुछ ना कुछ गोल है। अच्छा, परवेसिव, परवेसिव मतलब होता है जो विश्व सर्वव्यापी हो, हर जगह है। मैनेजमेंट की जरूरत सब जगह है। देखो मैंने एग्जांपल दिया ना, भगवान राम को भी पड़ी, बॉयफ्रेंड को भी पड़ी, भैया जी पांडवों को भी पड़ी, एक पिता को लड़की की शादी के लिए भी पड़ी। मैनेजमेंट तो हर जगह चाहिए। अच्छा, बिजनेस में भी चाहिए। हम जो फिलहाल सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं business management पढ़ रहे हैं, पर मैं एग्जांपल नहीं दे पा रहा हूं बिजनेस के क्योंकि आप समझ नहीं पाओगे, इसलिए मैं एग्जांपल कैसे कैसे दे रहा हूं, अजीब अजीब दे रहा हूं। management मल्टी डायमेंशनल है, इसका मतलब मैनेजमेंट केवल इंसानों का नहीं करना, तू ये कर तू ये ना कर, सामान का भी करना होता है, काम का भी करना होता है। अगला पढ़ते हैं management is a continuous process. Example सुनो मेरा आप। आप मेरी एक कंपनी है, कंपनी ने कहा है कि एक महीने में मुझे तीस कंप्यूटर बनाने हैं, एक महीने में तीस कंप्यूटर बनाने हैं। मेरी कंप्यूटर मैन्युफैक्चरिंग है, मेरे में डेल, मेरी कंपनी ना डेल है, ठीक है, बहुत ही कम लिया है मैंने तीस कंप्यूटर। मैंने देखा कि दो दिन में, टू डेज में मेरा केवल एक कंप्यूटर बना है। बताओ कंट्रोलिंग आ गया क्या? दो दिन में एक कंप्यूटर बन रहा है, इसका मतलब तीस दिन में कितने बनेंगे? तीस दिन में बनेंगे केवल कितने? केवल पंद्रह बनेंगे। इसलिए दूसरे ही दिन कंट्रोलिंग आ गया। दूसरे ही दिन मैं अपने मैनेजमेंट को कहूंगा भैया ऐसा है आप काम क्यों नहीं कर रहे हो, तीस दिन में तीस बनाने थे तो इसका मतलब एक दिन में एक कंप्यूटर बन के तैयार हो जाना चाहिए था, पर नहीं हुआ है। इसलिए मैनेजमेंट जो है लगातार चलता ही रहता है, प्लानिंग चलती रहेगी लगातार। प्लानिंग लगातार कैसे चलेगी? अब तीसरे दिन की प्लानिंग ऐसे चलेगी कि भैया एक एक घंटा एक्स्ट्रा काम करो तभी बन पाएंगे एक महीने तक तीस कंप्यूटर। ये होता है कंटिन्यूअस प्रोसेस। ग्रुप एक्टिविटी, भैया किसी भी एग्जांपल में ले लो, जब शादी हो, जब सुग्रीव ने साथ दिया था ना, मैनेजमेंट करवाया था श्री राम जी ने, वानर सेना को लेकर आए थे, ग्रुप था। पांडवों ने ग्रुप बनाया था, सेना को अलग-अलग देशों के राजा को बुलाया था अपनी सेना में ऐड करने के लिए, ग्रुप एक्टिविटी। जब शादी होती है तो भाई उसके दोस्त भी आते हैं, ग्रुप काम करता है। जब बॉयफ्रेंड का नाम था, प्रपोज करने वाली बात थी, तब भी ग्रुप था। उस होटल वाले को, उस बुके वाले को, न जाने दस पंद्रह लोगों को बुक किया था, तब जाके, तब जाके प्लानिंग बनी थी हमारी, वो ग्रुप एक्टिविटी थी। इंटेंजिबल। अच्छा मैनेजमेंट, जब गर्ल कहती है ना oh yes I will marry you, क्या उसे कुछ दिखाता मैनेजमेंट है ना? उसे फील हुआ था कि मेरे वाला यार कितना कर रहा है मेरे लिए। तो मैनेजमेंट जो है इंटेंजिबल है, दिखता नहीं है, फील होता है, feel. It can not be seen और touched, only it can be felt. महसूस किया जा सकता है मैनेजमेंट, कभी देखा नहीं जा सकता। अगला है डायनामिक फंक्शन। मैनेजमेंट ऐसा नहीं कि जो एक बार आप इसको कर रहे हो बस वही करते रहो। जैसे मैकडोनल्ड जब भारत में आया तो इसके जो मेन्यू था वो ऐसा मेन्यू था इसके बर्गर का जो कि भारत वालों को नहीं पसंद आता था। इसने आलू बर्गर, टिक्की बर्गर, ये वाला बर्गर, ये जो इसने बर्गर का जो फ्रेंच जो इसने चीजें बनाई हैं वो भारत के नीड के हिसाब से बनाई है। ऐसा नहीं है कि बस जो ये बना रहा था अमेरिका में वही बनाने स्टार्ट किया हुआ है, नहीं।
डायनामिक मतलब चेंज होता रहता है। मैनेजमेंट कोई फिक्स नहीं है कि भैया ये है तो यही है, हम उसको अपने हिसाब से बदल भी सकते हैं। अच्छा, कुछ बातें इस वीडियो में हो या ना हो नोट्स में जरूर मिल जाएंगी, क्योंकि ये वीडियो तो अब बन के यूट्यूब पर डल गई, पर नोट्स तो अपडेट होते रहते हैं ना। Management is a continuous process, क्योंकि ये जब तक ऑर्गेनाइजेशन रहेगी तब तक मैनेजमेंट रहेगा। मैनेजमेंट क्या कराता है? वो गोल को अचीव करवाता है। मैनेजमेंट क्या है? मल्टी डिसिप्लिनरी है। कोऑर्डिनेशन बहुत जरूरी है मैनेजमेंट के लिए। ऑर्गेनाइजेशन में क्या जरूरी है? Group work. डायनामिक मतलब होता है जो चेंज हो सके, चेंज हो सके। डायनामिक मतलब जो चेंज हो सके। मैनेजमेंट क्या है? इंटेंजिबल है, कभी दिखाई नहीं देगा मैनेजमेंट आपको।